जैमातादी भक्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का, आप सभी के आपके अपनी यूटूब चैनल वशीकरन रहस से में भक्तों, यदि आपको कोई समस्या है, सोतन से छुटकारा पाना चाते हैं, गरेकलेस हैं, घर में लड़ाई जगड़े चल रहे हैं, किसी से आप प्यार करते हैं, घर वाले नहीं मान रहे हैं तो भक्तों, ऐसी ही वीडियो में आपको इस चैनल पर देता रहता हूं इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो आप तक पहुँचे और आपकी समस्या का समाधान हो सके प्यारे भक्तों भक्तों, आज का तोटका मैं लेकर आया हूँ, इस तोटकी की दौरा आप किसी भी वैक्ती को आसानी से अपने से दूर कर सकते हैं या फिर वो कोई आपका दुश्मन हो, या फिर आपका बेटा, आपका भाई, कोई भी किसी गलत के संगत में पढ़ गया है जिससे आप चाहते हैं कि वह उससे दूर हो जाए, आपके मानने पे भी वो नहीं मान रहा है तो भी आप इस टोटके को अवश्य करें, आप सिवा वैक्ती, आपके भाई से या आपके साथ किसी के भी साथ है वो आपका दुश्मनी क्यों नहीं वो उससे दूर हो जाएगा बस इस टोटके को आप हमारे बताए अनुसार करने प्यारे भक्तों या टोटका इतना प्रचंड और शक्ति साली है इस टोटके के दौरा आप आसानी से अपने कारे को 100% अन्जाम तक पहुचा सकते हैं तो क्या करना है प्यारे भक्तों? आपने एक मौमबत्ती लेनी है मौमबत्ती लेने के परशाद आपने दो दिये लेने, ध्यान रे, स्वच्छो, साफो और एक हरा पस्ता लेना है और एक टमाटर लेना है यहा लेने के परशाद प्यारे भक्तों आपने जो मैं एक मंत्र दे रहा हूँ यहां मंत्र आपको सिरिफ ओर सिरिफ उस व्यक्ति का नाम बता कर आपको वर्टसप के साहता से आपको यहां मंत्र मिल जाएगा प्यारे भक्तों क्योंकि यहां मंत्र इतना प्रचन्ड और शक्ति साली होता है यह तुन्त असर करता है यह नहीं कि आपके एक दिन बाद, दो दिन बाद, हफ्ते बाद, ऐसा कुछ नहीं होता पांच मिनट के अंदर अंदर यह मंत्र असर करता है और अपका परभाव दिखाता है इसका भक्तों आपने एक पत्ता ले लेना है, हरा पत्ता लेनी के परचाथ आपने एक दीप में उसको रख देना है और उस मंत्र को आपने 108 बार फूकना है फूक मारने के परचाथ दोनों पर फूक मारना है उसके बाद आपने मौम बत्ती को जला लेना है जलाने के परचाथ प्यारे भक्तों आपने इस मौम बत्ती को इस दीपक के अंदर रख देना है पहले नहीं रखना भक्तों, बाद में रखना है आपने रखने की परशाद आपको इस पत्ते के अउपर उस वेक्ति का नाम लिखना है जिसको आप दूर करना चाहते हैं नाम लिखने के परशाद आपने सात बार इसको ऐसे उस वेक्ति को बोल के गाली देनी है आपने मनी मन में देनी है जो श्राबे से नहीं देनी गाली देने के परशात आपने इसका जो हिस्सा काला हो जाएगा उसके परशात आपने टमाटर पी इस परकार से रख कर इसको बांद देना है किसी भी धागेत की साहिता से किसी के भी साहिता से बांदने के परशात इस ट मत्ती को आपने बुझा लेना है बुझाने के परशाद आपने दूसरे दीपक को इस परकार से रख कर बीच चुराहे में जाकर ऐसे रख देना है बस इतना सा कर देना है प्यारे भक्तों सो परसेंट जैसे इसके उपर से कोई गड़ी जाएगी या कुछ भी जाएगा जैसे ही आप फोड़ता है सिरी पांच मिनट के अंदर आपको इसका असर दिखने लगेगा जिससे आप चाते थे वह दूर हो जाएगी उनके बीच में लड़ाई हो जाएगी वह खुद ही एक दूसरे से दूर हो जाएगी आपका दुश्मन है जो आपका बूरा चाह रहा था वह खुद पर खुद आपसे दूर हो जाएगा और आपको जब भी बूरा सोचेगा उससे पहले उसके साथ बूरा हो जाएगा यहां तोड़का अजमाया हुआ है प्यारे भक्तों इसलिए भक्तों इस टोटके को ध्यान पुर्वक करें और एक बार गुरुजी की साहता अवश ले लें तभी आपका कारे सफल होगा भक्तों यदि आपको कोई और भी समस्या है तो आप मारे दियेगे नंबर पर उसे संपर कर सकते हैं और समस्या का सामधान पा सकते हैं जय मातारी भक्तों आपका दिन सुभव